हुआ हां एक है हलो फ्रेंड्स चलिए आज की क्लास में हम लोग आगे बढ़ते हैं कि लेक्चर में लोग अपना देख रहे थे सेंट्र वमास में हम लोग प्रिवीयस क्लास में पढ़ चुके थे आज हम लोग सेंट्र वमास का सुस्य थो दो कांजर्विशन उपके करेंगे हम लोग हुने कर ददके संह बाते हुऊ हो caste में नहीं प्रश्री never किनेटिक इनर्जी इन सेंट्रों मास प्लस हाफ एम टोटल इन्टू वी सी स्कुरर कुछ ऐसा जन्रेशन आया था जो हम लोगोंने डिटेल्स में चर्चा अल्रेडी कर रखी थी कि आजकी क्लास में बिसे कली हम लोग मुमेंटम का इसके इसके बहुत सारे कोश्शन और देखेंगे यह से कोलीजन बगेरा होता है वह मुमेंटम के थूरू ही सॉल किया जाता है तो चलिए इन साथी बातों के बारे में हम चर्चा और और अल्रेडी इस टॉपिक के अंदर इस लेक्शर के अंदर करेंगे तो चलिए इन चीजों को आगे बढ़ाती हम आज का लेक्शर स्टार्ट करते हैं फस्ट आफ वर मैं अपने आपको डेडियूस करा दू मैसल सक्षम राच्पू लोग मुझे सार सार के नाम से जानते हैं मैं आटी बॉम्बे से भी टेक किय मैं मैं बных के दोरान तो प्रप्रेशन के दौरान इवन माने जो अपनी से लेक्शर हो ऑभा स्क्राट के सात्व रुआ का उट कर रू है तो प्रप्रेशन के दोरान बहुत चोटी चोटी बातों पर मैंने रिसर्च इर्च कर रहा थी वह उपला बिई है कह बात करता है कैuyorsun किया जाता है कैसे नहीं किया जाता है इन सब बातों को देखते हूं मैं आपको गाइड करूंगा यहां पर बताऊंगा कि कैसे पढ़ना है मैं डेली लाइब आता हूं लुट मेकनिक्स जो मैं 223 के सलोट में पढ़ा रहा हूं यह दौनों ही टॉपिक 11 के परपस से एंड उन लोगों के लिए जो इस टाइम पे जेही मेंस दे रहे हैं जनवरी में यानि इस सेड्यूल्स में उन लोगों के लिए दौनों के लिए बह लोगों पढ़ सकते हैं इस टौफिक के बारे में लेकिन अगर वो चाहें तो इसको देख भी सकते हैं तो चलिए हम लोग आगे बढ़ते हैं अपनी आज की क्लास को आगे बढ़ाते हुए बताते हैं चलिए आप सभी लोगों का अनकेडमी के इस चैनल पर मुमेंटम चैन जो आप लोगों को गाइड करेंगे उन सभी बच्चों को जिनकी वीच से ऑफलाइन कोचिंग एंड बहुत ज्यादा मांट में जिनके पास में पैसा लगता है उनकी रीच तक पहुचने के लिए हम लोगों ने आनकेडम के इस प्लेटफर्म को इस प्लेटफर्म के साथ आप उन सभी लोगों से जोड़ने का प्रियास किया है हम लोग सफल भी है हमारे साथ में बहुत सारे एजुकेटर्स की बहुत बहुत बैतरी टीम के साथ काफी बच्चों का रिस्पॉंस और बाकी सारी चीज़ां बहुत अच्छे से ग्रोब हो रही है तो चलिए हम आप चेहरों में से बहुत सारे लोग नाम जानते भी होगी तो अनगेडमी पे कुछ इस्पेशल क्लासेस बगयरा भी होती है जो अनगेडमी के लर्निंग अप के लिए आप अपना फून उठाईए प्ले स्टोर से लर्निंग डाउनलोड कियेगा वहां से आप मुझे फॉलो क कर सकते हैं फॉलो करने के बाद में जब आप देख रहे होंगे तो कि इस्पेशल क्लासेस का भी अरेंज्मेंट हम लोग कर रहे हैं इनमें कुछ पर्टिकुलर टॉपिक बाइस कुछ चीज़ां होती है जो पर टॉपिक ओरियंटेड होती है यह सारी चीज़ें यहां पर डेली के डेली काफी सारे वीडियो लाइब आते हैं इसमें आप इंट्र एक्सेट के साथ पूछ सकते हैं उनसे डाउट पूछ सकते हैं यह सारी चीज़ें आप कर सकते हैं यह सब कुछ अनगरिवी पर अडिलेवल है आधी साथ आप ओफ lawn में लगता है बचल को कि सर हम तो आफ्मानन वे टीचएर्स के साथ में इंटरेक्ट भी हो सकते हैं तो यहाँ भी इंटरेक्षण का हम लोगों ने एक तरीका अजमाया है जिसमें आप educators के साथ chat कर सकते हैं इंटरेक्षिन कर सकते हैं interactive pools जनेरेड कर सकते हैं जिसमें इस many class questions pak कूचोंचाया simply ज्ट क्लिक करके तके आप सबसानों करके सद्नते चलेगा कितने लोग को बने क्सम्पा उन्हें-णिलास भंग का ईंडिया लेवल का इंडिया लेवल क्यूंकि आ इन्दाश्रूम के इन्दिया ले वियरू को वथे इन्दिया दिशाल nuestras को आपको पूरे भारन देश के लोगों के साथ में कंपीट करना है इसलिए आप सभी को मैं बता दूं कि आपको इंडिया लेविल के एक क्लास्रूम के साथ में जो हमें कंपटीशन चाहिए वह अबलेवल होता है आप किसी भी जगह किसी भी टाइम पड़ सकते हैं आपको नो डाउट मैं आप लोगों के बहुत बेसिक सा डिस्क्रिप्शन दे दूं अनकेडमी के प्लस और यूटूब के मुमेंटम चैनल के बारे में जो कि आप देख रहे होंगे इन दौनों में बहुत माइनूट सा डिफरेंस बच्चे बोलते हैं सर आप यूटूब पे सारे टॉपिक्स कबर अब कर रही हैं तो पर एकिडेमी के प्लस का क्या फायदा क्लैस के अपने फायदें यहां पर अप को इस वगयरा कर सकते हैं जाया आप लोगों के दिमाग में बहुत सारी चीज़ें आती है कौन सी बुक लगानी चाहिए क्या करना चाहिए तो आप इतने ज्यादा समझदार नहीं हो जो मतेरियल होता है और रेफाइंड फ्रॉम थाउजंड बुक बहुत अच्छे बुक से लेकर हमें जो अच्छा लगता ह क्योंकि हमारे पास में टाइम होता है हर साल उस टॉपिक को उस पटिकुलर फील्ड में या उस पटिकुलर सब्जेक्ट पे रिस्पेक्टिव फैकल्टी बहुत जादा काम कर रही होती कई सारी बोक से कई सारी सोर्स से हम लोग कोशिशन सेलेक्ट कर रहे होते हैं आपके पास में वो कम टाइम होता है उतने कम टाइम में आप सारा मेटेरियल को नहीं कर सकते हैं इसलिए हम लोग अपना बैस्ट रिफाइंड मेटेडियल का प्रवीजन कराते हैं यहां पर 54 प्लस से ज्यादा टॉप एजुकेटर से हैं कई सारे लोग आप लोग को दिख रहे हो आवर्स लाइब सेशन डेली होते हैं दौनों ही लेंगवीज में क्लासे सेल रही होती है हर मत नए पूर्स आ रहे होते हैं आप अपने पूर्स के हिसाब से अपने आपको डिजाइन कर सकते हैं अगर आपसे बात की जाए तो एक महीने का सब्सक्रिप्शन ही होता है थी थ 6 महीने में सेलेक्शन नहीं ले सकते हैं तो अगर आप यह वाले सोच रहे हैं तो आपका सब्सक्रिप्शन लेने का कोई फाइदा नहीं है that will be stage of money क्योंकि आप अगर गहीं 6 महीने का ले लिए और अगला 6 महीने का फिर रिन्यू कराओगे तो फिर से आपको यहीं अमांट पे करनी होगी इसलिए मैं सजेस्ट करता हूं कि 12 मंत का सब्सक्रिप्शन लेजी क्योंकि वह सब्सक्रिप्शन आपको धाई हजार पर मंत के हिसाब से मिल जाएगा यानि कि आप आपको जो 6000 फिर अगला पांच और अगला 4000 था वह पच्छिस सो पर मंत हो गया यानि कि सब्सक्रिप्शन की छूट मिल जाएगी इस छूट के साथ ही अब आप देख पा रहे होंगे कि आपको सिर्फ बाइस सो पचास रुपए पर मंत के हिसाब से ही देना है जो कि बहुत कम है कोई भी आफ्लाइन कोचिंग इतने में कोर्स नहीं करा सकते हैं ध्यान रखना यह उनके नहीं की इस सारी चीजे कवर अप कर सकते हैं तो चलिए यह सारी चीजे मैंने आ alone रिटी सकती हैं आप चाहो तो इनको इसक्रीप्स में डेख सकते हैं आप अगर इस में देखो तो आप देखो दो साल का भी कोर्स थे लोगों के लिए देख सकते हो सब्सक्र tint busy New York Cityego सब्सक्राइब ए करे भूने सारी चीज जिए सब्सक्राइब कर दो और जो 10th से 11th का जो gap होता है जिसमें बच्चे जनरली बोलते हैं कर 10th तो मेरा बहुत अच्छा था लेकिन 11th मेरा इतना अच्छा नहीं गया तो उन लोगों के लिए 10th to 11th के लिए gap को fill करने के लिए 2 years का course बहुत अच्छा होता है इसमें आप बहुत सारी चीज़ें भी और इसमें भी आपको एक code यूज करना है R.A.J.L.I.V. जैसे यह यूज करेंगे आपको instant 10% का discount मिलेगा और आपको 48% के बाद आपको जो fees पे करने होगी वो 4300 पे करने होगी यनि इतनी कम amount में आप 2 years तक physics, chemistry, math इंडिया के topmost faculty मैं यह नहीं कह रहा हूं कि आपको बिना आ यूटूब पर वीडियो भी देखिए तब जाके आपको पता चलेगा कि हाँ आपको offline से कई गुना जाद अच्छा चीज़े मिल रहे हैं इवन यह बोड जो लोग प्योर बोड पर परपस से यह चीज़े कर रहे हैं उनके लिए भी बहुत अच्छा रहेगा क्योंकि अगरे के लिए अपको बड़ा रहे हैं इतने सारे लोगों ने इसके रिव्यूज दिये हैं और इंस्टाल करने के बाद में आप अपना इड़ी जेक्शन करिए क्योंकि आप सेलेक्षन करेंगे आप इतने सारे कूर्से जो आपको दिख रहे हैं यह आप लोग प्रोड़ कराते हैं लेकिन आप सेलेक्शन करेंगे hard करिये का स्क्रिप्शन में यहां प्रोड़ें करिये एक रासित करिएगा और इसकोर से छी आहिए धे साथ आपका payment option आजाएगा जो की तो साल का अगर सेलेट किया तो फीस यह हो जाएगा आप प्रसीड कराइए लग क्लिक करके तो आपका payment केसल क्टीमी करते हैं जो लोग cuarto क्लास। कि कि आप यह देने प्रका प्रिवेशन कर रहें हैं here कि से क्लास ओ स्काइए proved व्यूक्त करें प्रीवेश भूद्ब आप मुट लोग लग स्काशनी के विडियों को सब्सक्राइब नहीं है इन कारेटिक एनरजी इन ग्राउंड फ्रेम जब देख रहे थे तो वाइटी हाफ म्यू वी रेलेटिब का स्क्वाइब प्लस हाफ मास टोटल इंटू वी सी का स्क्वाइब है अगर कि हम आप से बूले हैं हमारे पास में मास एम बन है और ऐसे ही एक सिस्टम ये से सिस्टम यह में जो हमारा मू यू की लोग नहीं हैं उनके लिए बता रहा है मान के बराबर होगी and जो m total की value है that will equal to what that will equal to m1 plus m2 and vc की value क्या है velocity of center m1 v1 plus m2 v2 divided by m1 plus m2 इसके बराबर आएगा यह हमारा velocity of center आगया है यह हम लोगों ने पिछली क्लास में इसके बार में details में चल्चा कर रखी है कि कैसे चीज़ों को देखना है क्या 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 हम लोगों को करना था केसी क्या होता है कि केसी हमारी kinetic energy in center of mass frame is kinetic energy in center of mass frame of reference this will be a kinetic energy in ground frame kinetic energy in center of mass frame यह कुछ चीज़े हैं जो हम लोगों ने देख रखी थी हमने इसके बार में details में चर्चा कर रखी है लेकिन इसके साथ ही मैंने एक चीज़ इसमें बहुत important बताई थी जो मैं आप लोगों को यहां भी बताऊं को वी relative का square plus half m total into vc का square इसमें दो component है यानि kinetic energy in ground frame में आप देख रहे होगे तो kc plus half mt vc square इस equation को आप ध्यान से देखोगी तो यह दो चीज़े हैं अगर system में हम एक चीज हमें अगर f external की value 0 है तो आप clearly देख पा रहा हूं कि acceleration of center of mass कितना हो जाएगा 0 then आपको पता है हमारी velocity of center of mass कितनी हो जाएगी velocity of center of mass क्या हो जाएगी constant यानि कि change in velocity of center of mass क्या हो जाएगी constant तो clearly change in kinetic energy in ground frame is equal to change in kinetic energy in center of mass frame प्लस यह वाली VC तो change होगा नहीं तो this will equal to 0 यानि change in kinetic energy चाहे central mass frame में निकानों और चाहे ground frame में निकानों वो बराबर आएगी कब external force body पे बिल्कुल भी ना लग रहा हो important है यह point मतलब हम clearly comment कर सकते हैं कि यह वाला जो पार्ट है इछली क्लास में explain किया था इस नॉट डिपेंट्स और डिस इस चेंज लिए वेन ओंवेन एफ एक्स्टेर्नल विए इस नौट एक्कुल तो अगर एक्स्टेर्नल नौट एक्कुल तो जीरो है तो वेलोसिटी ऑप सेंट्रों मास जीरो नहीं होगी इसमें भी चेंज आएगा लेकर लेकर जो हमारा केसी है यानि कि हाफ म्यू वी रेलेटिव यह वाला पार्ट external and internal दोनव forces की वज़े से चेंज हो सकते हैं external and internal forces can change can change the kinetic energy of center of mass तो ground frame की energy जो ground frame of reference है जो हमने kinetic energy देखी है वो कैसे change होगी यह हम लोग देख सकते हैं देख पाब भी रहोगे यह हम लोगों ने अपनी पिछली क्लास में यहां तक के बारे में इतने topics के बारे में चर्चा कर रखी थी कोई ज़्यादा बड़ी बात हम लोगों ने नहीं देखी थी यह important है इससे बहुत सारे questions बड़े easily में solve हो जाते हैं अगर कहीं आप देखोगे तो बहुत सारी problems जो center of mass frame से देखने पर कई बार बहुत easy convert हो जाती है center of mass के frame of reference से लेकिन ground frame से उनकी टफनेट बहुत ज़ादा होती है बजाए इसके कि वो आप उसको center of mass frame of reference में देख रहे हैं not equal to zero होगा तो फिर kinetic energy का जो दो component है kinetic energy of center of mass वाला एक half total into BC square वाला यह दोनों ही differ करेंगे लेकिन अगर कहीं f external की value 0 है तो सिर्फ और से center of mass वाली energy यह जो external है और internal अब देखो कई बार क्या होगा मेंस में यह पूछ लेंगे यह दो component वो दे देंगे kinetic energy from ground frame यह होती है और इसके बाद पूछे लेंगे कि किस पार्ट को vary करेगा तो इसको भी करेगा और internal कि इसको करेगा सिर्फ और सिर्फ इसको करेगा इसको differ नहीं करेगा तो यह दो बहुत सांदार सा question आप देख पा रहे होगे कि हम में लोगों को चीजय करना अगर हम इसकी बात करने तो किस प्रेम की बात करने का यह की डूटा सा इसको अई इतना वात आप लोग धियार रखना कि कोई बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं कि आप लोगों इसके बारे में ना सोच पाएं कि था हम लोगों को लगता है कि था यह एक्सपरेशन आया कहां से तो आप इससे पहले वाला लेक्षे आगे देखिएगा आपको मैंने इसका पूरा डेरिविशन डेटेज्स में चर्चा करके बताया है वालेडी आपको फील जर्चा करते हैं दो लोगों को कैसे रजाना है क्या होता है यह बहुत इंप्पॉर्टन टॉपिक है क्योंकि लोगोंको फिजिक्स में अगर नहीं कुछ समझ में आता है खासका नीट वालों को अगर वो नीट वाले मेरी यह वीडियो देख रहे हैं तो उननेले यही समझ में नहीं आता है कि सर आपका momentum conserve करा दे रहा हो कब momentum conserve नहीं हो रहा है यह चीज हमें समझ में नहीं आता है तो सबसे पहले case होना चाहिए अगर आपका sigma f external यानि कि जितने सारे forces लग रहे हैं उन सभी का sum 0 है इफ यह f है यह सबसे पहले आपको देखना है कि net external forces का sum यानि किसी भी object पर कोई object है तो इस object पर net external forces है उनका sum कितना होना चाहिए 0 कितना होना चाहिए 0 अगर कहीं यह हो जा रहा है आपके हैसाब से इतना आप देख पा रहे हो सबसे पहली condition होती है momentum conservation की कई लोग को पता नहीं चलता है momentum conservation direction directly लगा देते हैं तो उन्हें यह चीज़ का idea होना चाहिए कि सबसे first point उनका यही होना चाहिए कि हमारा पहले सबसे पहले एफ external zero है कि नहीं यह center of mass chapter पढ़ाते टाइम सिर्फ मैंने एक ही चीज़ पर focus की है सुरू से लेके last time कि सबसे पहला काम आपका होना चाहिए कि center of mass frame of reference में अकर या center of mass वाले chapter में या कोई भी calculation करते टाइम आपका एक basic visualization जाना चाहिए क्या f external की value zero है अगर f external की value zero हुई तो आप अपने clearly बोल पाएंगे जो भी होगा इससे पहले भी हम लोगोंने कुछ kinetic energy में भी देखा external के बारे में उससे पहले भी हम लोगोंने f external का रोल देखा तो यह सारे रोल उससे पहले भी हमने question क्या था राम एं प्लैंक वाला actual displacement of man and actual displacement of plank यह कुछ चीज हैं हम लोगोंने देखी थी तो यह बहुत important है कि आप कैसे f external को देख पा रहा है कैसे उस body पे f external के बारे में चर्चा कर पा रहा है f external होगा क्या यह होगी कुछ बात है जो आपको समझाने चाहिए तो f external अगर कहीं 0 हो गया यह हमने देख लिया बच्चा बोलता है यह आएगा हमारा क्योंकि net force f external कि इसके बराबर आने वाला है हमारा mass into acceleration इसके बराबर आने वाला है तो mass into acceleration equal to 0 acceleration of center mass zero हो गया तो इससे आप क्लियर लिए बोल पा रहा होगी तो velocity of center mass कितनी हो जाएगी constant कैसी हो जाएगी constant होगी के नहीं होगी और जैसे से यह constant हो जाएगी तो आप क्लियर लिए आपको पता होगा कि वेलोसेटी और सेंटर मांस ही हो गई तो वेलोसेटी और सेंटर मांस हमारे साथ से है कितनी m1 वीवन प्लस m2 वीटू डिवाइड़ वाए m1 प्लस m2 इस विल आल्सो भी आपन से क्या जाएगा और से यह constant तो क्लियर लिए आपको पता है अगर कोई object है इसकी वेलोसेटी वीवन इनिशली इसकी स्पीर्ड यू वन है इसका मांस m1 है एंड एक और object है जिसकी speed u2 है इसका मांस m2 है लेकिन आफ्टर सम टाइम यह initial में यह किसमें इनिशल है इनिशल है तो करेंगे क्या हम लोग इसके लिए तो इसके लिए हम लोग क्या करेंगे एक हमादे लिए object है जिसकी इसका मास M1 है हमारा दूसरा अब्जेक्ट है इसके इसका मास M2 है तो इनीशियल मुमेंटम हमारा कितना होगा M1 U1 प्लस M2 U2 यह इनीशियल नेट मुमेंटम हुआ या फिर हमें C को बोल सकते हैं मुमें यह अब्जेक्ट आफ्टर सम बर्क आफ इंटर्नल फॉरस इंटर्नल फॉरस के वर्क से यह क्या होगा इसकी स्पीड माल लेते हैं कि अधी वैंड इसकी स्पीड हमारी कितने होगी बिटो इसके बराबर आना जी लेकिन हमें पता है कि यह छेयर इस इकल टू ट्याइश्टी ऑप सेंट्र वास्क इनीशेल बराबर होगी क्यों कि कि नेट एफ एक्स्टेनल की वैलियू हम लोग देख चुके हैं वो कितनी है जीरो तो एक्सेलेशन और सेंटर मॉस कितना होगा जीरो एनि कि इस से हम क्लियर लिए वह बहुत पार हैंगे वैलियू सेंटर मॉस क्या होगी कौन से यह कुछ बात हैं बार बार लिखते हैं यह आपको भी हविट होनी चाहिए ताकि आप बोलो किसी कुछिन को सॉल करते टाइम आपको फील आने जनरेट हो जाएगी कि कैसे हम लोगों को इस चीज को वर अब करना है कैसे हमें यह सारी चीज़ें देखनी हैं अगर नहीं आपके दिमाग में यह सारी चीज़ें पैरलेल हो बहुत ही M1 U1 plus M2 U2 divided by M1 plus M2 and VC की वेल्ट को हमारे कितने होगी M1 V1 plus M2 V2 divided by M1 plus M2 इससा फाइनल स्पीड ओफ या वेलोसिटी कर दो कोई टेंचन नहीं है वेलोसिटी भी सेमी होई फाइनल वेलोसिटी है ओ अफ सेंटर ऊमास देशिंस इनिश एले टी of center of mass तो initially भी हमें पता है and finally भी हमें पता है तो हमारे हिसाब से external 0 है तो UC is equal to VC आ जाएगा तो रखो इसमें UC गराबर VC कितना होगा? M1 U1 plus M2 U2 divided by M1 plus M2 is equal to M1 V1 plus M2 V2 divided by M1 M1 plus M2 यह जाएगा M1 plus M2 से क्या जाएगा? M1 plus M2 cancel हो जाएगा M1 plus M2 cancel हो जाएगा तो यह क्या लेका है हमारे? M1 U1 plus M2 U2 is equal to M1 V1 plus M2 V2 यह जाएगा हमारे अब देखो यह बहुत important result हम लोगो ने निकाल लिया है यह result जो आया है अगर कहीं आप इसको देखो तो दिस विल वी अइनिसियल टोटल मुवेंटम इस इकल तो दिस इस फाइनल टोटल मुवेंटम तो अगर कहीं आपको एक बार यहां पर लिखके दिखाएंगे M1 U1 plus M2 U2 is equal to M1 V1 plus M2 V2 यह आगे तो जब हमने यह सारी चीज़ें निकाल लिए हैं तो इसको आप देख पा रहे होगे यह क्या लिखा है इनिसियल मुवेंटम and this is finally momentum this will known as initial minus final यहनी कि this will equal to zero यहनी कि change in momentum क्या जाएगा हमारा zero और Newton second law यही बोलता है कि F external हमारा क्या होता है changing momentum rate of change of momentum अगर F external zero जो यह भी 0 होना चाहिए कि लिए इसको क्या बोल सकता है Dp equal to zero तो पी initial minus P final दूसरा मेथड भी हमने तुरंद बता दिया है हाथ भाए बहुत असे बहुत असानी तरीके से बहुत प्षांदार लेकिन हमने इनिसल मेथड भी आप लोगों को थोड़ा बॉहाँ आईडिया दे दिया है कि इनिसल मेथड में भी हमें कैसे चीजे कभर अप करनी है तो तो आप लोग देख पा रहे हों कि अग्तम कबर आप डेटेल्स में कर दी सब को सॉल भी कर दिया सॉल करने के साथ आप देख रहे हो पूरे डेरिवेशन किया यह डेरिवेशन आपको रटना नहीं है बस आपको इतना सा देखना है डेरिवेशन अगर आप भूल जाओ तो आ में कैसे यह सारी चीजह कबर करनी थी अब हम बात करते हैं आज की अपनी क्लास को आगे बढ़ाते हुए कि बास्टता में होता क्या है इन देखो आप लोग सबी लोगों को ने देखा है उनने बताया भी था देखो बॉलिवूड का एक केस यान कर लेते हैं केस स्टडी कर लेता है बॉलिवूड में क्या होता है एक आदमी खड़ा होता एक बुलिट आ रही होती है पचाथ-शाट ग्राम यहाँ पचासससाथ грाम इसके सीट क्राम मालेता है कि इसकी स्पीडी माल लेते से पस आदमी तो लगवववव 120 होता है और विज को बूलिक सो और से बो उ बुलिट लगने के बाद में जो आदमी था अपना उचल के कुछ दूर जाके गिरा माल लेते हैं वो बन मीटर पर सेकंड से गिरा तो बताओ बुलिट के स्पीड क्या होगा क्या यह रियल है या नहीं है यह हम बस देखना चाहिए तो देखो क्या किया हमने हमने क्या है इनी लगी हम आप से बोलें यह बात है तो इनीशल यह देखो जब यह फोर्स इसमें स्ट्राइक किया होगा इस मैं को गोली लगी होगी तो सबसे पहला काम हमारा एक्स्टरनल फोर्स केल्कुलेट करना है वो उसकी वैलू कितनी होगी जीरो के बरावर होगी क्योंकि बुलेट अदमी का जो इंटर्णन फोर्स हो गया इंटर्णनल फोर्स को जैसे एक्स्टरनल फोर्स की वैल्यू किते होगी इनीशल मुवेंट हम कितना हुगा मास इंक्सिलेशन मास इंटु वेलोसिटी तो मास इसका 60 डिवाइद वाई थाउजन केजी में कनवर्ट करा लिया इंट कर लिया है यह सबसे पहला काम होना चाहिए कि आपको पता होना चाहिए अफ एक्स्टरनल की वैल्यू होती क्या है और निकाल ली कैसे ठीक है अब हम देखते हैं फाइनल मुमेंटम अपना पी फाइनल की वैल्यू गया है तो वह बुलेट आदमी में लगी पीछे की तरफ यह बुलेट आई इसको लगी यह जोर से कितने वन मीटर पर सेकंड से पीछे गया ठीक है यह वन मीटर पर सेकंड से जब पीछे की साइड में आपको यह बात पता होगी यह पी फाइनल की वैल्यू 60 इंटु उमक्या लेकिए 1 यानि 60 केजी मीटर पर सेकंड आ जाए गई और क्लियर आपको यह पता चल रहा होगा यह सारी बात है कि हम गुलेट का वेट थोड़ा नेगलेट कर रहा है वो चल जाएगा तो हमारे इसाब से पी इनीचल इस इकॉल टू पी फाइनल और पी नीचल की वैल्यू किलियर लिए कितनी है 6 वाइंट्रेड इंटू वी इस इकॉल टू 6 इंटू 1 6 से 6 कैंसल हो जाएगा सिर्फ किया मज़े का 10 यानि वी की वैल्यू कि थाउजंट मेटर पर सेकंड तो यह इंपॉसिविल कि किसी भी बंदू में इतनी रफतार से एक बुलेट फाइर की जाए तो जो वालीवूड में होता है यानि कि सिर्फ फिल् जाक्यार का इतनी स्वीजिड से एगर गुलेट आयों आग में इतनी स्वीजिट फीजिए पीछे की तरफ को लगेगा उसको वह वह यह तब उसकी स्मूझम होगा उसके पहले। पाही नहीं कर पाई Nicola कि तो अब हम लोग अपने darumic्ट के गो को श्यंद लेटेंग उतर पर आजाते हैं को देख लेते हैं कि कुश्चन हमारा क्या है को एक बन्दू का उसने बुलेट फायर की बुलेट है बंदू का जो वेट है वह 500 ग्राम और बुलेट का जो वेट है वह 10 ग्राम माल लेत है यह हमारी pistol है, इससे bullet fire करनी है, velocity of bullet relative to gun, this will equal to 100 meter per second, यह हमें पता है, यह हमें पता है, लेकिन साथ ही साथ हमें पता है, यह जो होती है, this will known as muzzle velocity, muzzle velocity, क्या होती है, muzzle velocity, तो अगर कहीं आपको किसी बंदूग की गोली की muzzle velocity दी है, this means it is a velocity of bullet relative to gun, क्योंकि gun भी अगर जब यह fire होगी, तो gun भी पीछे जाएगी, किसी speed से and bullet भी आगे जाएगी, तो velocity of muzzle velocity is this, तो velocity of B minus velocity of gun is equal to 100, already इससे पिछले पिछले lecture में हम यह बता चुके है, कि muzzle velocity होती है, तो यह question हमारी 1, हमने question number 1 बना लिए, साथी साथ हमें पता है कि सारे forces हमारे internal है, net external force की value कितनी है हमारी इसमें, net external force की value कितनी है, 0, वो change नहीं हो रही है, वो change नहीं हो रही है, यह नहीं ह कंजर्व होगा, तो initial momentum is equal to final momentum, यह important condition तब लिखो गई, जब आप यह step लिखो गई, जब तक आप यह बाली condition पर मत आना, otherwise आपको एक ही feeling रह जाएगी, कि हमें नहीं मालुम चलता है, momentum कब कंजर्व होता है, कब नहीं होता है, बस हो जाता है, कैसे होता है, I don't know, सर कह देते ह है, इसलिए हो जाता है, हमें पता भी नहीं चलता कि momentum conservation लगता कैसे है, उसका use कैसे होता है, यह कोई भी questions आप attempting नहीं कर पाएंगे, until and unless जब तक आप f external की value 0 के बराबर नहीं कर देते हैं, यह सबसे important part है, फिर से हम बोल रहे हैं, आप momentum conservation की equation को तब ही लिखिएगा, जब आ होना चाहिए कि f external की value 0 है, यह यह नो there is no external forces on the body, अगर के किसी body या किसी system या किसी object पे कोई net external force 0 है, तो आप momentum को conserve करा सकते हैं, तो initial momentum को इतना होगा दोनों का 0 क्यों क्यों क्योंकि bullet है and गोली है, दोनों rest पे थे, कुछ भी नहीं हो, माल लेते हैं, फायर होगा, फायर होने into velocity of gun, into velocity of gun plus, finally इसका कितना आ जाएगा, माल 10 upon thousand into velocity of bullet, अब देखो इसमें होता क्या, हमने दोनों के speed यहीं माल लिए, कोई दिक्कत ने, आप जैसे ही fire हो जाएगी gun, अगर कोई negative आग या, माल लेंगे वो यह दर की तरफ है, यह दर की तरफ है, यह दर की इसकी, अब ध्या होने के बाद में, bullet भी आगे गई, और gun भी आगे, suppose, लेकिन अगर की negative आगे है, तो gun पीछे चली जाएगी, और bullet आगे चली जाएगी, यह हम कहना चाहता है, तो देखो हमने यहापर क्या कर दिया, 5 velocity of gun plus 0.01 velocity of bullet is equal to 0, this will be a equation number 2, यह हमारी equation number 2 बही है, इसमें there is no doubt, आपको क उटाना नी चाहिए कि हमने क्या किया, हमने बहुत सिंपल से, बहुत अच्छे से, आपको सारी चीज़ें explain की है, आप चाहो तो दुबारा से इस चीज़ को देख पा रहे होगे कि कैसे इसको करना है, कैसे हमने चीज़ों को cover up करना है, basically हमने there is no external forces, हमने external forces को 0 सबसे पहले करने लेका, after that हम questions पर है, हमें सबसे पहले इसमें velocity of bullet and velocity of gunpoint करनी थी, जब यह आ जाएगी तो हमें फिर बाद में, इसके बाद में kinetic energy of the system भी बतानी थी कि क्या होगी, वो भी हम लोग देख लेंगे, क्योंकि अगर यह ऐसा question भी आ सकता है, कि माल लिए हमने bullet fire की, तो bullet fire करन कोई भी heat temperature इन में waste नहीं होगी, तो सारी की सारी kinetic energy में आ लेंगे, तो बता देंगे हम fire होने के बाद में, टोटल जो system ने energy release की, वो kinetic energy को घेन कराने में होगी, तो चलिए आगे बढ़ाते हैं हम इस question को, हमारी दुए equation हम दौनों को लिखते हैं, VV minus VG equal to 100 meter per second equation number 1 and 5 VG plus 0.01 velocity of bullet equal to 0, इन दौनों में से एक को कहीं भी substitute कर दो, जैसे अगर हम इस वाले को substitute करने की कोसिस करें, तो that will equal to 5 VG plus 0.01, VV की value यहां से कितनी आ जाएगे, 100 plus VG is equal to 0, एनि 5 VG plus 0.1 यानि 5.01 VG plus 1 is equal to, is equal to 0, एनि VG is equal to 1 upon 5.01, यानि की 100 upon 501 meter per second, यानि की गन जो होगी, वो negative sign के साथ में, पिछली direction में, यानि reverse direction में, reverse direction में recall करेगी, इतना जान रखना 5.1, 10,000, ठीक है, 10 gram, यह हमारा basic notation आ जाएगा, कि हम लोगों ने कैसे position को स्वाल किया है, या क्या हमारा answer आया है, 10 gram नहीं, 100 gram की bullet 10 gram की थी, 10 gram हुआ तो 10 gram is directly linked with kg in 0.01, ठीक है, तो इतने gram का हमारा answer निकल के आया है, कि हमारा इतने gram का यह इतनी velocity हो भी गन की, तो velocity of bullet easily निकाल सकते हैं, velocity of goodness में substitute कर दो, तो 100, 100 plus, यानि minus हो जाएगा, 100 minus 501, 100 common ले लिया है, तो 100 into 500 divided by 501, this will equal to 500 into 20 divided by 501 meter per second, यह इसके बराबर आ जाएगा, यानि आपको speed इसकी पता चल जाएगी, कि हमारी speed यह आई, तो आप लोग ध्यान रखना हमने कैसे solve किया, आपको पता होना चाहिए, यह सारी चीज़ है, अब डौनों की speed पता चल गई हमें, यानि की पूरा, तो system की kinetic energy बहुत असान है, कि kinetic energy of the system कितना हो जाएगा, half M1 V gun का square, plus half mass of bullet into velocity of bullet का square, और इसमें सारे data हम substitute कर देंगे, तो हमारी net kinetic energy भी solve करके आजाएगी, अब जो भी kinetic energy होगी, that will comes from the firing, यानि firing से अपने कोई भी energy का loss नहीं माना है, तो सारी की सारी energy हमारे कह से आके निकल रही होगी, हमारी सारी की सारी kinetic energy कहां से आके आ रही होगी, हमारी firing से गेन हो रही होगी, यानि कि firing करने के बाद में जो net kinetic energy होगी, वो हमारी यही होगी, तो यह हमारे कुछ चीजे हैं, जो हमने solve कर दी, अब हम आपको फेबरिट questions जो बहुत सारी books और बहुत के लिए यह लोगों ने कंप्लीट कर लिया कि कानेटिक कंजर्वेशन ओव मेंटम को यहां पर खतम और नहीं लगाना है ठीक है क्योंकि अगर यह नहीं हुआ तो नहीं लगेगा अब आपके पास में एक केजी का और एक फोर केजी का ब्लॉक है जो कि एक तरफेस पर रखा हुगा है यह सर्फेस पर रखा युद करें इसको इसकी स्पीड से स्पीड से स्पीड देदी जो के है हमारा वो हंड्रेड न्यूटन पर मीटर है के यानि की स्प्रिंग कॉंस्टेंट जैसे हम बलाते हैं यह हमें सर्फेस सारी कैसी हैं फ्रिक्शनलेस हैं सर्फेस सर्फेस इस और फ्रिक्शनलेस कैसी हैं फ्रिक्शनलेस हैं जितनी भी सर्फ हैं वो सारी की सारी frictionless है हमें maximum compression बताना है कि क्या होगा maximum compression बताना है compression कि इन इस प्रेंग तो बहुत हैसान है maximum कब होता है जब उसका first order differential होगा यानि X की maximum value हमें calculate करनी है क्या होगा D X Y D T is equal to zero this means velocity of relative velocity equal to zero क्यों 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 this will be X का compression मतलब spring का compression equal to be relative zero और आप clearly बोल पा रहे होंगे कि यह compression maximum तब होगा जब दोनर विलॉक की speed same हो जाएगी तब ही तो दबेंगे क्योंकि अगर यह बाहर जा रहा होगा एक कम speed से इसकी speed काम होगी इसकी ज़्यादा होगी इस इस Nobel हो रहे होगी तो दोनों की value कैसी और यह only हो गी same यह बात आपको पता चलनें चाहिए कि कैसे लोगोंने सको same किया है यानि क्यों हमने V-related की value 0 की है तो जैसे ही हमें यह पता चल गया कि V-related की value 0 होनी चाहिए for maximum k के लिए तो हम लोग सबसे पहले आप लोगों को पता है कि साथी साथ हमें एक बात और पता है कि इस पर कोई external force नहीं लग रहा है important बात है आज की lecture में हमने previous class का यूज लिया था there is no external forces यानि velocity of center of mass क्या हो गई constant यानि की change in kinetic energy in ground frame equal to change in kinetic energy in c frame और हम लोग जब c frame में देख सावरा हैं तो c frame में ही देख लेंगे ground frame की है यानि इसकी जो kinetic energy का change होगा वो हर एक frame में same होगा तो basically हमाई असाब से क्यों क्योंकि हमारा यह 0 है तो वो जो दूसरा वाला पोर्स है वो जीरो आ जाएगा और clearly हम देख पा रहे होगे कि work energy theorem क्या होती है work energy theorem क्यों होती है work done by all the forces work done by all the forces is equal to change in kinetic energy in ground frame तो आपको यह importance पता चलेगी जो change in kinetic energy in ground frame और change in kinetic energy in center of mass frame क्या होती है तो center of mass frame क्या होगी और वो क्या होगी हमने निकालना है तो बकटन भई all the forces में कौन सा वर्क हो रहा है सब्सक्राइब का इस प्रिंग का वर्क होता है half की x initial का square minus x final का square is equal to half वी रेलेटिब का स्क्वाइर बाती खाहिए तो हाफ की वेल्यू कितनी होगी एंडरेट इंटू इनिशली इस्परेंग नेच्टरल लेंदपर तो जीरो माइनस फाइनली है निकाल ना है फाइनली हमें निकालना है स्कॉर्ट इस इकल टू हाफ म्यू की वेल्लू आपको पता है वन इन्टू फॉ डिवाइड़ वाइड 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 फॉ इन्टू फाइनली भी डिलेटिब जीरो होना चाहिए मैक्समान कॉंपरेशन के लिए इतने मीटर का expansion हो जाएगा यानि कि इतने मेटर हमारी spring maximum डबेगी अगर कहीं आप इसको इतना पुर्द दो इसको पिछली अगली class आने वाली class में details में चर्चा करेंगे और इसका एक और method की बात करेंगे कि हम लोगोंने कैसे कर रहे हैं ध्यान रगना हमने यहां पर लगाई है और साथी साथ इसका भी उजली है तो दो तीन concept को mix up कराया है that is will be our IIT यही है IIT बस यही खेलती है कि आपको पता होना चाहिए कि कौन सा formula लगाना है कौन सा concept लगाना है कौन सी चीज सब सारी चीजें आपके सामने होती है तो यह सारी चीजें हम लोगों ने details में already चर्चा कर लिये तो चलिए आग लोग अपने आज की class को देखते हैं क्योंकि आज हम लोगों ने काफी सारे chapters काफी सारे topics cover up कर लिये हैं तो आज की class में हम लोगों को आप summarize कर लेते हैं अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी तो आप थैंक वेल ऐकन दबाईए इस चैनल को सब्सक्राइब करिए एंड लाइक बेटन को ज़रूर प्रेश करिए हिट दे वेल आइकन ताकि आपको आने वाली upcoming class का notification मिलता जा सब्सक्रिप्शन बहुत कम है आप लाइट के सेक्षन में जाहिए और उसके बाद में आप अपने सेक्षन में जाने के बाद में बाकी सारी चीज़ों कर सकते हैं तो चलिए अबाई धन्नबाद थैंक यू आप लोगों को आपका दून बहुत अच्छा हो सोना मत पढ़न थोड़ा सा डेली रूटीन में रहना और फोकॉस्ड रहना एक अपने आप से डेली का प्रॉमिस होना चाहिए कि हम इतना तो करेंगे ही चलिए धन्नमाद आथ की वीडियो को हम लोग यहीं पॉस करते हैं